एक लड़की का murder हुआ तभी हमारी main character ने उस लड़की को एक बार में देखा था उसके बाद उसकी life में एक डिरिक्टियो आता है जो बहुत mysterious था Hello friends, आज मैं आपको in the cut ये Hollywood mystery movie explain करने वाला हूँ इस movie की खास बात ये है कि हर character पर आप शक करते हो तो अन तक इस वीडियो को जरूर देखेगा अब बिना किस दरीके explanation स्टार्ट करते है movie स्टार्ट होती है और हमारी main character जिसका मैं Franny ये हमसे introduce होती है Franny अपनी sister के साथ बात कर रही थी अपनी sister कराम है Pauline Franny एक teacher है एक बार में अपने student से हो मिलने वाली थी पॉलिन को लगता है कि Franny का student उसे like करता है Franny ने उसे का मेरा हर student मेरे साथ flirt करता है ये कोई अलग बात नहीं इसके बाद Franny और उसका student Cornelius ये कुछ subject पर बात कर रहे थे थोड़ी दर में Franny नीचे toilet के लिए जाती है तभी वहाँ पर एक आदमी और एक लड़ की intimate हो रहे थे उसे बहुत ही intriguing लगा तो ये देखने लग जाती है Franny ने उस आदमी के हतों पर एक tattoo notice किया उसे बहुत वक्त लगा था तो उसका student यहाँ से चला किया इस बार का बिल Franny को ही pay करना पड़ता है अगली दिन वो student Franny की class में नहीं था class खतम होने के बाद वो से उसके बार के पैसे दे देता है Franny कहती है classes में आया करो ये बहुत ही important है Cornelius actual में Franny को like करता है पर Franny अपने student के साथ कोई भी relationship नहीं रखना चाहती इसके बाद जब वो घर पर आये तो एक detective उसका wait कर रहा था ये हमारा और एक main character है उसका नाम है Malloy अभी अभी Franny के apartment के सामने की garden में एक lady की dead body मिली थी उसी एक investigation करने के लिए Malloy उसके घर पर आया हुआ था उसे बुशता है ये जिस रात murder हुआ ये तुमने कुछ सुना था तुमें कुछ भी पता हो तो सब कुछ पता देना चोटी चोटी details Franny कहती है कि generally मैं अपनी window open करकर सोती हो पर उसे कुछ भी सुना है नहीं दिया यही पर ये दोनों जब बात कर रहे थे तभी Franny का ex-boyfriend उसे उसके apartment के बाहर मिलने के लिए आया बाहर से ही उसे एक message भी देता है Franny ने इस बात को ignore कर दिया Malloy Franny के घर में बहुत सारी चीज़ों को notice कर रहा था इस जैसे कि वो artistic type है बहुत सारी चीज़े लिखती रहती है Franny की sister की photo भी उसने देखी इस सब investigation के बाद Malloy अपना number देकर वहाँ से चला जाता है Franny ने Malloy के बारे में एक चीज़ notice की थी जो tattoo उस रात बार में intimate होते हुए आदमी के हाथ पर था यही tattoo Malloy के हाथ पर भी है उसे लगता है शायद वो वही था रात में उस आदमी को imagine करकर वो अपने आपको प्लीज करती है अगले दिन जब Franny अपने काम पर जा रही थी तो Malloy और उसका detective friend यह दुनों से रोक लेते है उसे लेट हो रहा था तो उसे drop करने वाले थे मुलाय फ्रैनी से कहता है जिस रात मर्डर हुआ तुम उस रात उसी बार में थी क्या तुमें कुछ याद है उन्हें credit card bill से ये information मिली हुई थी फ्रैनी कहती कि मुझे कुछ भी याद नहीं मुलाय ने मर्डर के उसे सब कुछ फोटो जगरा दिखा है जो बहुत ही dangerous थे फ्रैनी को कुछ भी याद नहीं आता जिसका murder हुआ था उसे अपने life में उसने कभी भी नहीं देखा था जाते वक्त मुलाय फ्रैनी से कहता है मैं तुम्हें figure out नहीं कर पाता क्यों ना हम date पर चले फ्रैनी ने भी इसके लिए हा कह दिया वो फिर अपनी sister से मिलने के लिए आई उसकी sister आज बहुत ही जादा disturb हो चुकी थी actual में उसका एक doctor के साथ affair था पर इस doctor की already family थी अब doctor की wife को सब चीज़े पता चली तो doctor ballin को ignore करने लग गया ballin ने doctor को contact करने की फ्रैनी का बड़े था तो ballin ने उसे gift दिया एक bracelet है जिस पर अलग-अलग चीज़े बनी हुई है यह फ्रैनी को बहुत अच्छा लगता है फ्रैनी ने पॉलीन को मुलाई के बारें बताया तो पॉलीन कहती है तुम्हें इस date पर जाना चाहिए फ्रैनी भी फिर मुलाई के साथ बार में आके मुलाई उसे पुछता है तुम उस रात तुस student के साथ थी क्या तुम्हारा boyfriend है फ्रैनी कहती कि ऐसा कुछ भी नहीं मुलाई ने उसे clear कर दिया कहता है तुम्हें जो भी चाहिए वो बनने के लिए में ready हो मुलाई ने कहा मेरे पार्टनर की वाइफ और उसमें जगड़ा हुआ था वो कभी भी उसे मारता नहीं पर उसकी वाइफ ने उसके ट्रॉपेस को तोड़ दिया था इनकी बात चल ही रही थी तो मुलाई का पार्टनर रीच वहाँ पोच गया यहाँ इसी बार में एक और लड़की थी जो मुलाई को देख रही थी तो रीच फ्रैनी के सामने मुलाई को कहता है यह तुम्हारे साथ intimate होना चाहती है यह सब बात यह फ्रैनी को अच्छी नहीं लगी वो यहाँ से जाने लग गए एली से गुजरते वक्त अजानक उस पर किसी ने हमला कर दिया फ्रैनी जल्दी से जान बजा कर भागी और वो स्टीट पर पहुँझ गे यहाँ पर एक टैक्सी की टकराने की वज़े से उसे थोड़ी सी चोट आए पर अब वो सेफ थी जब वो घर पहुझे तो मॉलाय उसके घर के सामने उसका वेट कर रहा था उसे सौरी बोलने के लिए आया हुआ था जो भी हुआ फ्रैनी ने उसे सब कुछ चीज़े बताए फ्रैनी को लग रहा था कि शायद वही आदमी मर्डरर था मॉलाय उसे कहता है कि वो मर्डरर हो नहीं सकता क्योंकि मर्डरर बहुत ही अजीब तरीके से मर्डर करता है इसके डिटेल्स में वो नहीं जाना चाता क्योंकि यह बहुत ही घटिया होती है मॉलाय ने फ्रैनी से कहा कि मुझे बता कि उसने तुम्हें किस तरीके से पकड़ा हुआ था ये दोनों एक्ट करते हैं तब ही मलाई उसे टच करने लग गया फ्रैनी और वो फिर इंटिमेट हो जाते है फ्रैनी मलाई से बहुत ही सप्राइस थी क्योंकि वो अलग-अलग चीजे ट्राइ कर रहा था उसे बुछती है तुम इतने एक्स्पिरियंस कैसे हो मलाई ने कहा कि जब मैं टीनेजर था तो पीजा डीलोरी का काम क्या करता था एक दिन एक ओल्डर लेडी मेरे साथ इंटिमेट हुई थी उसने मुझे इस सब चीजे सिखाई थी एक्जेक्ट ओरीजिन स्टोरी आफ जॉरी सिंस फिर इसे इंटिमेट होने के बाद फ्रैनी ने अपना ब्रेसलेट नोटिस किया तो उससे एक चीज गायब थी शायद स्टीट में फाइट करते होग गिर गई होगी फ्रैनी ने मौला इसे उस मर्डर की रात के बार में बात कि वो गहता है उस रात तुम बार की नीचे उस लड़की के साथ इंटिमेट हो रहे थे मौला इसके बार में कुछ भी नहीं जानता फ्रैनी कहती है उस लड़की के ब्ल्यू फिंगर नेल्स थे मुलाई इंट्रेस्टेड हो गया क्योंकि उसी लड़की का उस रात मर्डर हुआ था उसने फ्रैनी से कहा कि तुम्हें पुली स्टेशन चलना चाहिए तुन्हें विक्टीम को एक आदमी के साथ देखा था शायद वही आदमी मर्डरर हो सकता है नेक्सीन में हम देखते हैं कि फ्रैनी अपनी सिस्टर पॉलीन के साथ हैंग आउट कर रही थी फ्रैनी को लगता है कि मुलाई उससे जोट कह रहा था उस रात उस बार में वही उस लड़की के साथ इंडिमेट हुआ था यही बात करते करते फ्रैनी का एक्स बॉइफ्रेंट कैफे के सामने उसका वेट कर रहा था फ्रैनी के जाने के बाद वो बेजारा बहुत ही अकिला पर चुका है उसे कॉल करने की कोशिश करता है मनाने की कोशिश करता है पर बहुत ही लेट हो चुका था फ्रैनी अब उसे प्यार नहीं करती है वो अपना डॉक फ्रैनी को देना चाहता था वो एक्चुल में डॉक्टर है तो 8-8 गंटे उसे होस्पिटल में रहना बढ़ता है फ्रैनी भी इसके लिए मान जाती है हम मुवी में फ्रैनी को जिस तरीकी से देखते है उसे हमें पता चलता है वो फ्रैनी की मेमरी उतनी अच्छी नहीं वो हमेशा थोड़ी से डिलूजनल स्टेट में रहती है नेकसिन में फ्रैनी का क्लास जब खतम हुआ तो कॉर्नेलेस उसे देख रहा था उसकी वून को उसने नोटिस किया उसके लिए वरी करता है तब यह हम देखते हैं यह मुलाक कॉर्नेलेस को ढून रहा था मर्डर के रात कॉर्नेलेस भी उसी बार में था तो उसे भी वो क्वेशन करता है फ्रैनी पर कल राज जिसने अटेक किया था उसके बास फ्रैनी का वालेट है उसके घर पर आ सकता है तो इसी वज़े से वो 5-6 दिन अपनी सिस्टर के साथ आकर रहती है उसकी सिस्टर और वो अपने फादर के बारे में बात कर रहे थे फ्रैनी गहती है क्या तुमें याद है या हमारे फादर मेरी मदर से किस तरीगे से मिले थे फादर किसी और के साथ एंगेज़ थे और पाक में आये हुए थे वही पर उनोंने मेरी मदर को देखा वो उससे उनकी नजरे हटा नहीं पाए जिससे वो एंगेज़ थे उसने भी ये नोटिस किया उनकी एंगेजमेंट उसी दिन तूट गई थी तुरंद बात फादर ने एक दू घंटे में ही मेरी मदर को प्रोपोस कर दिया इनकी बातों से मैं पदा चलता है कि फ्रैनी के फादर ने चार पा शादिया की थी फ्रैनी वंडर करती है कि एक हस्बंड को पाना कितना डिफिकल्ड होता है थोड़ी दिर में मॉलाय ने फ्रैनी को कॉल किया और एक मर्डर हो चुका था उसे स्टेशन पर आकर कुछ क्वेस्चन पूछना जाता था मॉलाय के पार्टनर ने फिर फ्रैनी को अलग-अलग गुंडों की फोटोस दिखाए फ्रैनी कहती कि उस रात अंदिरा था उस आदमी को देख नहीं पाई थी बात करते कर दिम मॉलाय का पार्टनर उसे डेट पर लेकर जाना चाहता था तब ही मॉलाय यहाँ पर पहुँच गया और फ्रैनी को लेकर जाता है मलाय को फ्रैनी बहुत ही अच्छी लगी थी उसे बुच्छता है कि प्रपोस करने से पहले कितना टाइम वेट करना चाहिए फ्रैनी कहती है मेरी मदर और फादर सिर्फ एक गंटे में एंगेज हो गई थे मलाय फिर उसे जंगल में एक नदी के पास लेकर गया यह जगा देखकर फ्रैनी को लगता है यह मर्डर करने के बाद बॉडी चुपाने के लिए परफेक्ट है तब ही मलाय ने गंड निकाली और पानी में वो शूट करता है उसे जो भी फ्रस्टेशन हो यह पानी में शूट करकर वो निकाल देता है फ्रैनी गंड से डर रही थी पर मलाय ने उसे गंड चला नहीं सिखाई वो भी प्रैक्टिस के बाद एम करना सीख कई थी यह दोनों फिर यही पर कीज करने लगते है यह इंटीमेट होने वाले थे पर मलाय रूख कया वो कहता है दिन रात मेरे माइंड में उसी मर्डर के खयाल चल रहे है वो इसे अपने माइंड से निकाल नहीं पाता इसके बाद फेरे दोनों एक कैफे में आए एक्चुली मलाय को अल्डेरी डिवास हो चुका था और अपने बच्चों के पास उसे कुछ दिनों के लिए जाना था फ्रैनी को लगता है कि उससे पीछा छोड़वाने की कोशिश कर रहा है मलाय उसे समझाता है कि मेरे और मेरे वाइफ में कुछ भी नहीं है जब मेरा और उसका डिवास हुआ तो यह बरबात हो गया था उसके बाद बड़ी मुश्किल से मैंने अपने आपको खड़ा किया है इन सब बाद से फ्रैनी डिस्टब हुए और वैसे की घर पर आई घर पर उसका एईस बॉइट कर रहा था उसके बाद अभी भी उसके घर के चावी थी वो फ्रैनी से कहता है कि शायद तुमारे स्टूरेंट ने मर्डर किया था पुलिस ने नोटिस किया कि उसने अपना प्रोजेक्ट बलर से कम्प्रीट किया था फ्रैनी उससे कुछ भी बात नहीं करना चाहती है तो यहाँ से चली जाती है वो डारेक्ली अपनी सिस्टर के पास आई घर पर उसे कोई भी दिख नहीं रहा था जब वो बात रूम गई तो उसे डारेक्ली उसकी डेट बोडी मिली पुलिस को कॉल किया जाता है मुलाय वहाँ पर पहुचा उसे साहरा देता है फ्रैनी उससे कहती है जब मैं छोटी थी तो एक दिन मैरे फाइदर मुझे सिटी में छोड़ कर चले गए थे बास दिनों तो मुझे कोई भी ढूण नहीं पाया था यह सब बात जब मैंने फ्रैनी से कही तो उसने मुझसे कहा था मुझे इस opportunity का फाइदा उठाना चाहिए था जब भी फ्रैनी के जी hard situation में होती थी तो पॉलीन उसे help करती थी यह दोनों एक दूसरे के लिए बहुत ही important थी फ्रैनी ने पूछा उसका murder कैसे हुआ था उसे जानना था मुलाई कहता है कि murderer ने उसे एक ring पहनने के लिए दी उसके बाद उसने उसका सर काट दिया फ्रैनी बहुत रोई उसे फिर मुलाई घर पर लेकर आया अगली दून फ्रैनी को मिलने के लिए फिर से उसका student आया हुआ था फ्रैनी रिस्टब थी उसने बहुत सारे ड्रिंक कर लिया था तब उसका student उसके साथ intimate होने लगता है फ्रैनी उसे मना कर दिया पर उसे force करने लग गया था तब मुलाई का partner किरके से उसे आवाज देता है ये student फिर गुसे में वहाँ से चला गया थोड़े दिनों के लिए मुलाई अपने family के साथ गया था तो इसी वज़े से उसने अपने partner को फ्रैनी पर नजर रखने के लिए कही कुछ दिन गुज़र जाते हैं और उफ भीसे फ्रैनी के पास वापस आया फ्रैनी उस वर बहुत ही गुसा थी उसे बहुत मारती है फ्रैनी के हालत बहुत ही खराब थी मुलाई उसे उठाता है उसे बात विगरा देता है फ्रैनी उसे कहती है या तुमसे कुछ भी expect करना क्या गलत है उसे अभी भी लगता है मुलाई एक लायर है इस बात से मुलाय को गुस्सा आ गया वो कहता है कि इतना सब कुछ करने के बाद भी तुम मुझे पर ट्रस नहीं कर सकती है तो उसमें कुछ भी पॉइंट नहीं है वो गुस्सा करकर यहां से जा रहा था पर फ्रैनी ने उसे रोक लिया वो रेड़ी हुए और उसके साथ कही बाहर जाना चाती थी पर उसे पहले मुलाय के हैंड कब उसने ले लिये एक पोल से उसे बान देती है वेसी उसके साथ वो इंटिमेट होके मुलाय कहता है कि मुझे जल्दी से यहां से बाहर निकाल लो उसे ज़रा uncomfortable लग रहा था अब फ्रानी जब मुलाय के पोकेट में चावी ढूंड रही थी तबी उसे अपने bracelet का एक हिससा उसके पोकेट में मिला यह उसकी bracelet का हिससा उस तरा street में फाइट करते हैं गिर गया था उसे लगता है उसे जो मारने की कोशिश कर रहा था ये मुलोई ही था मुलोई ने उसे समझाने की कोशिश की कि ऐसा कुछ भी नहीं है उफेल से उसी साइट पर गया था उसे ये चीज मिल गई थी फ्रैनी सारे डॉट्स कलेक करने लग जाती है उसने नोटिस किया था कि पॉलिन की घर की चावी मुलोई के पास थी पर वो डिरेक्ट्व है तो शायद इसी वज़े से मुलोई के बाद घर की चावी उसके पास हो सकती थी पर सारी चीजे उसे मुलोई के बास ही पॉइंट कर रही थी Molloy के हाथ पर का टैटू भी वो इग्नोर नहीं कर सकती वो कनफाम हो जाती है कि वो ही मर्डर है Molloy के हाथ बंदे हुए थे वैसे उसे चोड़ कर वो बहार निकल जाती है बहार आने के बाद Molloy के पार्टनर से उमिली उसे सब कुछ बात बता देती है पार्टनर कहता है कि मेरे साथ चलो मलोय ने भी इंसेली बातों के बार में सोचा उसने और उसके पार्टनर ने एक ही टाटू बनवाय हुआ था इसका मदलब है उसका पार्टनर सीरियल गिलर है फ्रैनी को मलोय का पार्टनर एक रिमोट से लाइट हाउस पर लेकर आया पार्टनर फ्रैनी से कहता है कि मलोय एक अच्छा ओफिसर है वो ऐसा कुछ भी कर नहीं सकता फ्रैनी ने मलोय के पार्टनर के हाथ पर टैटू नोटिस किया वो समझ गई थी कि यही एक्च्छल सिरियल किलर है वो डर कर रोने लग गई थी पार्टनर उसे हग कर लेता है वो कहता ही कि डरों मद वो हमेशा किसी को भी मारने से पहले उसे रिंग देता है उसी तरीके से फ्रैनी को भी उसने रिंग दी फ्रैनी को अचानक से याद आया कि उसके पास जो मलाग को जैकेट है उसमें उसकी गन है वो गन लेकर इस किलर को मारने की कोशिश करती है पर इन दोन में बहुत फाइट हुई फाइनली उसने उसे मार डाला मलाग ने घर पर कव से निकलने की बहुत कोशिश की थी पर वो निकलने पाया था फैनी घर पर आई और उसे गली लगा लेती है वो अब उस पर पूरी तरीखी से ट्रेस करती है यही बरे मुवी एंड होगी अगर आपको एक्स्प्रेंशन अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक कर दीजेगा वे बहुत सारे मुवी लेकर आते रहतो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बिल नोटिवेशन आइकोन दाने मत भुलिएगा हम वीर से मिलेंगे और एक निमुवी के साथ तो तके लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये